पाठ 19 पत्र लेखन लेटर राइटिंग। बच्चों, क्या आपको पता है कि हम अपने मित्रों, सगे संबंधियों और परिचितों को अपने मन की बात या कोई सूचना, बधाई संदेश, निमंत्रण आदि देने के लिए पत्र के माध्यम से भी अपने विचार दूसरों तक पहुंचाते हैं? इतना ही नहीं, पत्र किसी कार्यालय, अफसर या प्रधानाचार्य आदि को कोई सूचना देने के लिए भी लिखा जाता है। पत्र लिखते समय कुछ मुख्य बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पत्र छोटा और सरल भाषा में लिखना चाहिए। संबोधन व अभिवादन शब्दों को आवश्यकता के अनुसार प्रयोग करना चाहिए। पत्र का विषय स्पष्ट होना चाहिए। नाम, पता और दिनांक पत्र में साफ-साफ लिखे होने चाहिए। पत्र के प्रकार। पत्र दो प्रकार के होते हैं। पहला, औपचारिक या कार्यालयीय पत्र। दूसरा, अनौपचारिक या घरेलू पत्र। औपचारिक या कार्यालयीय पत्र। ऐसे पत्र जिन्हें हम अपने प्रधानाचार्य, संपादकों या सरकारी कार्यालयों आदि को लिखते हैं, औपचारिक या कार्यालयीय पत्र कहलाते हैं। अनौपचारिक या घरेलू पत्र। ऐसे पत्र जिन्हें हम अपने मित्रों व सगे संबंधियों को लिखते हैं, अनौपचारिक या घरेलू पत्र कहलाते हैं। दिए गए अनौपचारिक व औपचारिक पत्रों के उदाहरण ध्यान से पढ़िए और समझिए। औपचारिक पत्र। बीमारी की छुट्टी के लिए प्रधानाचार्य जी को प्रार्थना पत्र लिखिए। सेवा में प्रधानाध्यापक महोदय, नालंदा पब्लिक स्कूल, सहारनपुर। विषय, बीमारी की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र। श्रीमान जी, सविनय निवेदन ये है कि कल विद्यालय से आते समय मैं बारिश में भीग गया था, जिसके कारण रात से ही मुझे बुखार हो गया है। मैं अभी भी अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। मुझे थोड़ी खांसी भी हो गई है, इसलिए मुझे आज डॉक्टर के पास दिखाने के लिए जाना है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे एक दिन का अवकाश देने की कृपा करें। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य विपुल शर्मा, कक्षा तीन सी, अनुक्रमांक पंद्रह, दिनांक बारह सितंबर। अनौपचारिक पत्र। अपने दोस्त को जन्मदिन पर बुलाने के लिए निमंत्रण पत्र लिखिए। मयूर विहार तीन, दिल्ली छियानवे, दिनांक तीन अगस्त। प्रिय दोस्त अनुराग, तुम्हें पता ही है कि हर साल 10 अगस्त को मेरा जन्मदिन होता है।
पिछले साल तो तुम यहीं कानपुर में ही थे तो तुमने सभी दोस्तों के साथ मिलकर मेरे जन्मदिन की बहुत अच्छी तैयारी की थी। मुझे आज भी याद है, परंतु इस बार तुम दूर हो, लेकिन फिर भी तुम्हें एक दिन पहले ज़रूर आना है। बाकी सभी दोस्त भी आएँगे। अगर तुम नहीं आए तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। चाचा चाची जी को मेरा प्रणाम कहना और छोटे भाई अभिनव को प्यार। तुम्हारे आने की प्रतीक्षा में तुम्हारा दोस्त अर्णव।